दोस्तों, Jawaharlal Nehru वाला इस एक रुपये के Coin का कीमत है एक लाख रुपए।
What?
क्योंकि कुछ यूट्यूब चैनल्स और सोशल मीडिया में तो इस Coin का कीमत लाखों में ही बताया जाता है। कोई कह रहा है पाँच लाख, फिर कोई कह रहा है तीन लाख, और करोड़ों में कीमत बताने वाले लोगों की बात तो छोड़ ही दो। पर जब आप इनसे इस Coin का लाखों में कीमत सुन के खुश होकर अपना Coin किसी बायर को बेचने के लिए जाते हो तो आपको बायर से उस Coin के बदले यही सुनने के लिए मिलता है कि वो आपके Coin का कीमत,
डेढ़ सौ रुपया देगा।
जिसे सुनने के बाद शायद आपको लगे कि
अरे मुझे चक्कर आने लग गया अब।
मजाक नहीं दोस्तों, पर यह सच है। आपको फेक न्यूज़ पे ध्यान नहीं देना चाहिए। हकीकत में इस Coin का क्या है आज के टाइम में कीमत, वो आज इस Video में मैं बताने वाला हूँ। साथ में एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के बारे में भी बताऊंगा जहां पर घर बैठे आप अपने पुराने Coin या नोट को बेच सकते हो। पर Video शुरू करने से पहले हमेशा की तरह मेरा एक छोटा सा रिक्वेस्ट है आपसे, ये Video आपके बड़े काम का है तो Video को बिना स्किप किए पूरा एंड तक देखो। और अगर आप हमारे इस चैनल में नए हो तो नीचे दिया हुआ उस सब्सक्राइब बटन को दबाकर नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल में सेट कर दो, जिससे हमारे आने वाले वीडियोस आपको मिले सबसे पहले। वेल, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है श्रीजीत, स्वागत है आप सभी को हमारे techno old currency YouTube channel में। चलिए बढ़ते हैं अपने टॉपिक की तरफ। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आप सभी का शुक्रगुजार हूँ, आप सभी के प्यार और सपोर्ट की वजह से हमारे techno old currency YouTube channel पर दस हज़ार सब्सक्राइबर मेंबर कंप्लीट हो चुके हैं। ऐसे ही प्यार और सपोर्ट आगे भी करते रहिए। और मैं सोच रहा हूँ कि पचास हज़ार सब्सक्राइब में मैं हमारे इस चैनल में गिव अवे शुरू कर दूँ, जो एक अच्छा आइडिया है। वैसे अगर आपका सपोर्ट रहा तो पचास हज़ार सब्सक्राइब कंप्लीट होने में ज़्यादा दिन नहीं लगेंगे। उसके लिए आपको सिर्फ यही करना है कि नीचे उस सब्सक्राइब बटन को दबाकर नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल में सेट करना है और वीडियोस को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करना है। बस काम कंप्लीट। देखते हैं कितने जल्द पचास हज़ार सब्सक्राइब कंप्लीट हो जाते हैं और उतने ही जल्द चैनल में गिव अवे आ जाएगा। तो दोस्तों, ये एक रुपये का Coin जो भारत में जारी हुआ था 1989 पर Jawaharlal Nehru जी के 100 बरस जन्मदिन के स्मृति में कोलकाता, हैदराबाद, मुंबई और नोएडा मिंट से। ये Coin बनाया गया था कॉपर निकल से, वेट 6 ग्राम, डायमीटर 26 mm, थिकनेस 1.6 mm और इसमें सिक्योरिटी एजेस देखने को मिलता है। अब इस Coin में एक खास बात यह है कि नॉर्मल एक रुपये का Coin दिखने में ऐसा है, पर मुंबई मिंट से जारी हुआ इस एक रुपये के Coin में कुछ अलग है। जो आप देख सकते हो कि नॉर्मल एक रुपये के Coin का जो ये साइड में डॉट्स है वो छोटे-छोटे हैं, पर 1989 में मुंबई मिंट से जारी हुआ इस Coin में वही डॉट्स लंबे-लंबे हैं। अब ऐसा नहीं है कि मुंबई मिंट के सारे कॉइन्स में इस तरह के लंबे डॉट्स हैं, कुछ ही मुंबई मिंट के Coin में ये लंबे डॉट्स देखने को मिलता है और ये सिर्फ पर्टिकुलरली मुंबई मिंट के Coin में ही देखने को मिलता है, दूसरे किसी भी मिंट में ऐसा इशू देखने को नहीं मिलता, जिस वजह से ये Coin रेयर है। और अगर बात करें इसकी कीमत की तो दोस्तों आज के समय मुंबई मिंट वाला इस रेयर Coin का कीमत है यूएनसी में छः सौ रुपये से आठ सौ रुपये और fine to extra fine condition में पचास रुपये से पाँच सौ रुपये तक। और नॉर्मल एक रुपये के मुंबई मिंट वाला Coin का कीमत है यूएनसी में सत्तर रुपये से नब्बे रुपये और fine to extra fine condition में दस रुपये से साठ रुपये तक।
एंड कलकत्ता मिंट का कॉइन का कीमत है यूएनसी में साठ रुपये से अस्सी रुपये और fine to extra fine condition में दस रुपये से पचपन रुपये तक। और नोएडा मिंट का कॉइन का कीमत भी लगभग उतना ही जाता है। अब सवाल है कि कौन सा क्या है, वो पहचाने कैसे? उसके लिए मैं हूं ना। आप मुझे अपने एक रुपये के कॉइन का तस्वीर दिखा सकते हो हमारे techno old currency Facebook page में, और मैं आपको बताऊंगा कि आपका वो कॉइन रेयर है या नहीं। Link in the description and first comment. अब दोस्तों बात करें कि कौन से ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में अपने पुराने कॉइन या नोट सेल करें, तो उसके लिए आप यूज़ कर सकते हो कॉइन बाज़ार एप्लीकेशन को। कॉइन बाज़ार एप्लीकेशन एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां आप अपने पुराने कॉइन या नोट बेच भी सकते हो या उनसे खरीद भी सकते हो। इसका भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो अभी जाके डाउनलोड करो कॉइन बाज़ार। और दोस्तों इसके अलावा भी कई और ऐसे एप्लीकेशन हैं जहां आप अपने कॉइन या नोट को सेल कर सकते हो। उनके बारे में आने वाले वीडियोस में मैं बताऊंगा। देखने के लिए जुड़े रहिए हमारे techno old currency YouTube channel के साथ। और दोस्तों इस वीडियो को एक लाइक करना बिल्कुल ना भूले एंड अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर के साथ शेयर भी ज़रूर करें। मिलेंगे एक और वीडियो के साथ, तब तक के लिए टाटा।